बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में सुख शांति बनी रहे, परिवार के लोग आपस में एक दूसरे से प्यार करते हुए अपना जीवन शांतिपूर्वक तरीके से जिए। परिवार में सुख शांति रहती है तो व्यक्ति को मानसिक सुकून मिलता है, लेकिन अगर परिवार में झगड़े क्लेश होते हैं तो घर आने का मन नहीं करता। कभी-कभी तो झगड़े इतने बढ़ जाते हैं कि रिश्ते में दरार आ जाती है, फिर अलगाव की स्थिति के अलावा और कोई विकल्प नहीं दिखता, मतलब कोई रास्ता नजर नहीं आता। अगर आपके घर में भी रोजाना इसी तरह के झगड़े होते हैं और आप भी उन झगड़ों से छुटकारा पाना चाहते हैं, मतलब आप परेशान हैं, तो हमारे इस वीडियो के माध्यम से बताए गए इन आसान से उपायों को अपनाकर आप देखिए आपके घर के माहौल को बेहतर बनाकर जीवन में खुशियां ला सकता है यह छोटा सा अचूक उपाय। जिन घरों में अक्सर लड़ाई झगड़े होते हैं वहां पर मां लक्ष्मी जो है वह नहीं ठहरती हैं, वो चंचला है, वह तुरंत रुष्ट हो जाती हैं। इन सब के पीछे grah dosh और vastu dosh भी कारण होते हैं। कुछ बेहद आसान उपाय जो आपके लिए लाभप्रद हो सकते हैं इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। गृह क्लेश के लिए रात में सोने से पहले एक जो कपूर का टुकड़ा है उस पर गाय के घी में उसे डुबोकर पीपल के सॉरी उसको डुबोकर पीतल के बर्तन में जलाने से लाभ होता है। सप्ताह में एक दिन आप घर में कपूर का धुआं भी कर सकते हैं, इससे मन को शांति मिलती है और घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है, मतलब नकारात्मक जो है निगेटिविटी है वह समाप्त हो जाती है। दूसरा उपाय है हनुमान जी के समक्ष मंगलवार के दिन पंचमुखी दीपक और अष्टगंध जो है वह जलाएं और घर में अष्टगंध की जो है वह खुशबू फैलाएं। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा, घर में सुख शांति बनी रहेगी। घर में लगातार अगर यह उपाय तीसरा है कि घर में अगर लगातार हो रहे हैं लड़ाई झगड़े तो उससे छुटकारा पाने के लिए केसर का उपाय भी आप कर सकते हैं। इसके लिए एक चुटकी केसर को पानी में डालकर उस पानी से स्नान करें। केसर का दूध पीने से भी मन में शांति बनी रहती है। आपको बता दें कि अगर यह उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ प्राप्त होगा। जीवन में कई प्रकार की परेशानियां जरूर हैं, लेकिन उपाय भी बंद दरवाजे में भी दरवाजे हैं। आपको बता दें कि घर में हो रही कलह को दूर करने के लिए पोछा लगाते समय थोड़ा सा नमक भी मिला लें। ऐसा करने से घर में उपस्थित नकारात्मक ऊर्जा समाप्त हो जाती है और घर में हो रही कलह, अनावश्यक परेशानियां भी जो हैं वह भी खत्म हो जाती हैं। जिस जिस घर में अक्सर कलह होती है वहाँ हर महीने सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण करना चाहिए, कथा कराना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं ऐसे ही समसामयिक वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।